B.A 3rd year Home Science students and M A M S C Food and Nutrition students, आज का टॉपिक है Balanced Nutrition for Young School Age Children. Young school age children में उनकी जो एज है वो है छः से लेकर बारह वर्ष की, और ऐसे बच्चों के न्यूट्रिशन या Balanced Nutrition इन बच्चों के लिए जो स्कूल गोइंग बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। During this period the child growth is not rapid but continuous gradually. इस एज ग्रुप में बच्चों की ग्रोथ और अदर ग्रोथ अदर एज जैसे जीरो टू वन ईयर हम लोगों ने देखा, वन टू थ्री इयर्स पढ़ा एंड फोर टू सिक्स ईयर पढ़ा, सब एज ग्रुप में बच्चों की बड़ी रैपिड ग्रोथ हो रही है। इस एज ग्रुप में बच्चों की रैपिड ग्रोथ नहीं होती, लेकिन वो ग्रोथ कंटिन्यूअस होती है और लगातार होती रहती है, स्लो स्लो होती रहती है, लेकिन लगातार बच्चा बढ़ रहा होता है। बॉयज़ एंड गर्ल्स के बीच में अगर हम देखें तो डिफरेंसेस पाए जाते हैं। Boys and girls have to build up resources for the adolescent period that lies ahead of them, the period in which growth of every tissue is very rapid. ये जो समय होता है इसमें बॉयज़ और गर्ल्स में एडोलसेंट फेज तक डिफरेंसेस ज़रूर होते हैं। जैसे बॉयज़ में बहुत फास्ट ग्रोथ नहीं होती, स्लो होती है। लड़कियां एडल्ट एज में, एडोलसेंट एज में जल्दी मैच्योर होने लगती हैं, क्योंकि ग्यारह से लेकर तेरह वर्ष के उनमें पीरियड शुरू हो जाते हैं, उनकी आवाज़ बदल जाती है, हाइट वेट उनका चेंज होने लगता है, शरीर आकार लेने लगता है, हम्म, और थोड़ा सा उनमें बड़ा बड़ापन दिखाई देने लगता है। Boys usually grow slower during these pre adolescent years than girls. Girls की तुलना में बॉयज़ में इस समय बहुत स्लो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होता है। ये प्री एडोलसेंट एज कहलाती है। इस ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के पैटर्न के हिसाब से हम देखें तो इनका food and feeding for young school age boys and girls. During this period the growth of the child is slow. The requirement of food per unit body weight is less. इस समय जो है बच्चे की ग्रोथ बहुत स्लो होती है, जैसे मैंने पहले ही बताया, लेकिन कंटिन्यूअस होती है। पर फूड की जो रिक्वायरमेंट है पर बॉडी वेट के हिसाब से जो पर यूनिट फूड है वो भी कम आवश्यक होता है। Likes and dislike may have developed in the earlier year. जो लाइकिंग है और डिसलाइकिंग है, मतलब जो बच्चे, यही वो एज है जब बच्चे क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, ये चीज़ इसी एज ग्रुप में डेवलप होती है और ये भी छः सात साल की उम्र में होती है।
Eating of snacks specially in mid afternoon. इस समय ये देखा जाता है कि ईटिंग का जो पैटर्न होता है, मील्स इनके बहुत डिसाइडेड नहीं होते, लेकिन जो मिड बीच बीच में यानी मिड आफ्टरनून जैसे ब्रेकफास्ट, लंच और उसके बाद मिड आफ्टरनून इवनिंग के बीच का जो समय है, उस समय इनको बड़ी तेज़ भूख लगती है, इनको कुछ ना कुछ चाहिए होता है, स्नैक्स चाहिए होते हैं। तो become increasingly common and it is here that the mother's role gain importance in offering a wide variety of nutrition meals and snacks. ये जो टाइम होता है जब इनको स्नैक्स चाहिए, तो इस समय माँ का रोल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है कि माँ को बहुत सोचना पड़ता है कि वो कौन से स्नैक्स, वो कौन से चीज़ें बच्चे को दे जिससे उसका न्यूट्रिशन भी कंप्लीट हो और बच्चा पसंद भी करे। तो some snacks that may be of interest to school going children are listed here. यहाँ मैंने कुछ आपको बता दे रही हूँ, कुछ ऐसे स्नैक्स जिनको बच्चों को देने से उनका न्यूट्रिशन बहुत अच्छा आ, मतलब अच्छा होता है न्यूट्रिशन उनका। जैसे ग्राउंडनट चिक्की। ग्राउंडनट चिक्की का मतलब मूंगफली की जो पट्टी होती है गुड़ के साथ बनती है, गुड़ से उनको एनर्जी और आयरन मिलेगा और मूंगफली से प्रोटीन प्राप्त हो जाता है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट होती है, तो बीच बीच में बच्चे खाते हैं, वो उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। चिड़ा प्रिपेयर्ड विथ पफ्ड राइस और राइस फ्लैक्स विथ ग्राउंडनट, मतलब मूंगफली के साथ अगर चिड़ा जैसे बच्चों को इस समय घर का बना हुआ चीज़ ही दिया जाए तो ज़्यादा बेटर है, नहीं तो ज़्यादातर बच्चे कुरकुरे हैं, चिप्स हैं, या फिर ये जो आलू भुजिया होती है जिसमें अजीनोमोटो बहुत ज़्यादा होता है, ऐसी चीज़ों को जब खाने के आदी हो जाते हैं तो उनको घर की बनी चीज़ों में स्वाद नहीं आता। तो घर की बनी चीज़ें पहले ट्राई करनी चाहिए। चूड़ा बना के दिया जा सकता है, वो पफ राइस से बन सकता है या चूड़े से बन सकता है, उसमें मूंगफली डाल करके बहुत अच्छे से टेस्टी सा बना करके बच्चों को सर्व किया जाए। बेसन के लड्डू बना के दिए जा सकते हैं। शक्कर पारे मीठे भी बनते हैं, शक्कर पारे नमकीन भी बनते हैं और गरम उनको बना के सर्व किए जाएं। ब्रेड बटर जैम दिया जा सकता है, बटर ब्रेड के साथ में चीज़ दिया जा सकता है। एग प्रेफर करता है बच्चा तो एग फुल बॉइल्ड दे सकते हैं, हाफ बॉइल्ड दे सकते हैं, या अंडे को हाफ फ्राई बना सकते हैं, अंडे का पोच बना सकते हैं, ऑमलेट बना के दिया जा सकता है। हर तरह से अंडा देने से बच्चे के लिए फ़ायदा ही है। कोकोनट बर्फ़ी बना के दी जा सकती है, मावा केक बनता है, बना सकते हैं। और इसके बाद जैसे इडली, डोसा, ढोकला, ये बीच बीच में थोड़े छोटे छोटे आइटम्स बना बना के थोड़ी मात्रा में इनको दिए जा सकते हैं। खांडवी वगैरह दे सकते हैं, टोस्ट एंड मिल्क एटसेट्रा ये सब दिया जा सकता है। मैंने कुछ कुछ यहाँ पे लिखे हैं, लेकिन बहुत सारे आइटम्स हैं जो बच्चों को उनको स्नैक्स के रूप में मिड आफ्टरनून में सर्व किए जा सकते हैं। लेकिन अगर बच्चे के इस एज ग्रुप में बच्चे की Balanced Nutrition सफ़र करता है तो बहुत सारी फीडिंग प्रॉब्लम्स बच्चों में पाई जाती हैं। Feeding problems of pre school children, dental decay due caused by dental caries, बच्चों में दांत गिरने लगते हैं क्योंकि डेंटल कैरीज हो जाती हैं, यानी दांत में कीड़ा लग जाता है। दूसरा जो इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम होता है Balanced Nutrition ना लेने के कारण या ना मिल पाने के कारण, वो है पीका डिसऑर्डर। पीका डिसऑर्डर मतलब पीका एक ऐसा खाद्य पदार्थ नहीं है, पीका ऐसी चीज़ें होती हैं जो नॉन न्यूट्रिएंट सब्सटेंस होते हैं। This disorder involve repeated और chronic ingestion of non-nutrient substances which may include plaster of Paris। मतलब वो क्या हो सकते हैं, जैसे प्लास्टर ऑफ पेरिस हैं, हम्म, ये नॉन न्यूट्रिएंट सब्सटेंस है, इसमें कोई न्यूट्रिएंट नहीं है, दीवार को ही खुरोच खुरोच कर खाने लग जाते हैं। चारकोल है, क्ले है, यानी गमले में से मिट्टी निकाल ली और खेत में से मिट्टी निकाल के ही खा रहे हैं। एशेज़, जो राख है कहीं भी दिख जाती है वो खाने लगते हैं। मेटल्स, मेटल्स में ख़ास तौर से पिंस खाने लगते हैं, चबाने लगते हैं। हम्म, नेल्स अपने खाते हैं, ब्लेड तोड़ तोड़ के खाने लगते हैं। तो ये नॉन न्यूट्रिएंट सब्सटेंसेस हैं जो बहुत हार्मफुल भी हैं। इसके लिए बहुत सारी साइकोलॉजिकल स्टडीज़ हुई और साइकोलॉजिकल थ्योरीज ने ये प्रूव किया कि psychological theories of pica have found evidence for mental derivation, high frequency of maternal and paternal derivation. देखिए ये बच्चों में मानसिक रूप से प्रॉब्लम देखी गई है और माँ और बच माँ और पिता जब परिवार में सही ढंग से बच्चे का लालन पालन नहीं कर पाते हैं तो मनोवैज्ञानिक थ्योरीज ने प्रूव किया है कि बच्चे के ऊपर मानसिक जो समस्याएँ बच्चों में आती हैं उसके कारण वो पीका जैसी चीज़ों को जो नॉन न्यूट्रिएंट सब्सटेंस है उनको पसंद करने लगते हैं। फैमिली डिसऑर्गेनाइजेशन, यदि माँ और पिता के बीच सेपरेशन हो गया है, तलाक हो गया है, तो ऐसे बच्चों भी इस इन चीज़ों को लाइक करने लगते हैं। Poor supervision and low socio economic status, माता पिता का सुपरविज़न बहुत पुअर रहा है, माता पिता ध्यान ही नहीं देते हैं, अपने काम में मस्त हैं, बच्चों पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो बच्चा खाने को छोड़ करके वो पीका अपने ही नाखून खाने लगता है, ब्लेड जैसी भी चीज़ या पिन जैसी चीज़ भी पा जाता है तो खाने लगता है। और यह लो सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस, गरीबी बहुत है, तब भी ऐसा होता है। Pica disorder can be treated with the combination of education and guidance. Education और गाइडेंस ये एक ऐसे हथियार हैं जिन दोनों को मिला करके पीका डिसऑर्डर को ट्रीट किया जा सकता है। फैमिली काउंसलिंग की जा सकती है, माँ और बच्चे और पिता सबके साथ बैठा करके फैमिली की काउंसलिंग की जाए ताकि बच्चे का जो बिहेवियर है वो मॉडिफाई किया जा सके और पीका जैसी गंदी आदतों को, इस डिसऑर्डर को से बच्चे को छुटकारा दिलाया जा सके। Children with pica are at increase risk for lead poisoning. ज़्यादातर बच्चों में पिका के डिसऑर्डर के कारण रिस्क कई बढ़ते हैं, जैसे लेड पॉइजनिंग का रिस्क बढ़ जाता है, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया हो जाती है और पैरासाइटिक इन्फेक्शंस होते हैं। पैरासाइटिक इन्फेक्शन जैसे वॉर्म इन्फेस्टेशन होते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे मिट्टी ही खा रहा है तो मिट्टी में hook worm, round worm, thread worm, ये वर्म होते हैं, ये पेट के कृमि होते हैं जो हमारी आंतों में जाकर चिपक जाते हैं और करोड़ों की संख्या में ये पैदा हो जाते हैं और एक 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 बूंद करके हमारे शरीर का खून चूसने लगते हैं। इससे बच्चा एनीमिक हो जाता है। फीडिंग डिसऑर्डर, कई ऐसे खाने की वजह से, गंदी गलत आदतों की वजह से ही, फीडिंग प्रॉब्लम्स की वजह से फीडिंग डिसऑर्डर होते हैं। Pre school children feeding problems become feeding disorders. Pre school बच्चों में फीडिंग की जो प्रॉब्लम्स हैं वो फीडिंग डिसऑर्डर्स के कारण होती हैं। Some common feeding disorders in children includes, कौन से फीडिंग डिसऑर्डर्स हैं, जैसे एब्सेंस ऑफ थ्रस्ट है ना, डिफेजिया, यानी बच्चों को प्यास ही नहीं लगती, बच्चे एक बूंद पानी नहीं पीते, जबकि बच्चों के लिए पानी पीना अत्यंत आवश्यक है। हम सबको मालूम है कि पानी हमारे शरीर की जो गंदगी है, जो विषाक्त चीज़ें हैं, उनको मूत्र के द्वारा यानी यूरिन, स्टूल और स्वेट, पसीने के माध्यम से शरीर से बाहर निकालता है। इसलिए हम लोगों को भी और बच्चों को भी ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए। Food refuse, self feeding inadequate, food refuse करने की आदत होती है, इन सेल्फ फीडिंग इनएडिक्वेट उनकी होती है। फूड रिफ्यूज़ल बाय वॉल्यूम, वो उतना खाना नहीं खाना पसंद करते हैं। एक्सेसिव मील ड्यूरेशन, दो खाने के बीच बहुत ज़्यादा ड्यूरेशन है। चोकिंग उनका हमेशा किस जल्दीबाजी में रहते हैं, जल्दी जल्दी खाते हैं तो खाना गले में ही फंस जाता है, ये नाक में चला जाता है। हम्म, इसके बाद है इन अप्रोप्रिएट मील टाइमिंग, उनकी कभी भी मील टाइमिंग्स परफेक्ट नहीं होती कि इतने बजे ब्रेकफास्ट, इतने बजे लंच, इतने बजे लेना चाहिए। Behaviour and food selectivity by typing by types and texture. इसके अलावा उनका खाने का जो फूड सेलेक्टिविटी है, वो क्या खाना चाहिए, किस प्रकार का खाना चाहिए, किस टेक्सचर का खाना चाहिए, ये सब उनका सही नहीं होता, तो उसके कारण भी बहुत सारी फीडिंग डिसऑर्डर्स हो जाते हैं। Preschool children are often associated with nutritional deficiencies and inadequate weight gain. Preschool बच्चों का अगर खाना सही नहीं होता तो उनमें बहुत सारी न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज यानी कई पोषक तत्वों की उनके शरीर में कमी पाई जाती है, जिसके कारण उनका जितना वेट बढ़ना चाहिए वो नहीं बढ़ पाता। पिकिंग, पिकी ईटिंग मतलब जो चूज़ी होते हैं बच्चे कि उनको यही खाना है। पिकी ईटर्स में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे accept only limited number of food choice, बहुत ही कम, केवल आलू पसंद है और कोई सब्जी नहीं खानी है, केवल पीली दाल खानी है और कोई दाल नहीं खानी है। तो ये जो मतलब यही खाना है, ये जो आदत है, इसके कारण बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स उनकी बॉडी में डेफिशिएंट रह जाते हैं। Is unwilling to try new foods, वो कोई भी नया खाना खाना पसंद नहीं करते हैं। Avoid some food groups such as vegetables, और ख़ासतौर से फूड ग्रुप्स में वेजिटेबल्स को और फ्रूट्स को, फ्रूट्स भी कई बच्चे लाइक नहीं करते, वेजिटेबल्स तो एकदम ही नहीं, जैसे करेला, लौकी, ये सब आते ही सामने नाक मुंह बनाने लगते हैं। तो मुझे लगता है कि स्टूडेंट्स, मैंने आपको समझा दिया है कि प्री स्कूल, अभी हम लोग इसके आगे डाइट प्लान पढ़ेंगे और क्या चीज़ें इन्हें देनी चाहिए और क्यों देनी चाहिए इसके बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि pre school age adolescent age से पहले की एज है और वो बहुत ही सेंसिटिव एज है न्यूट्रिशनल पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए आपको बहुत अच्छी तरह से एक और लेक्चर आपको बताया जाएगा इसी टॉपिक के ऊपर। तो मुझे उम्मीद है आप सब स्टूडेंट्स को समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया, कोई क्वेरी है तो आप चैट बॉक्स में क्वेश्चन डाल सकते हैं। Thank you.